तो दोस्तों ये है हमारा Digital Commentary का Clips चैनल, जहां आपको फिल्म इंडस्ट्री से एक्टर्स, राइटर्स, डायरेक्टर्स के साथ हमारे पॉडकास्ट और चैट शोज के कुछ शॉर्ट क्लिप्स और डिलीटेड कॉन्वर्सेशंस देखने को मिलेंगे। तो फटाफट से Digital Commentary Clips चैनल को सब्सक्राइब कर लो।
मैं जब कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करता था उस समय मुझे आज भी याद है 2007 की बात है ये। आज हम लोग 2024 में बैठे हैं, तो यानी तीन दस तेरह चार सत्रह, सत्रह
सत्रह।
हम्म।
साल, सत्रह साल पहले जो इंक्रीमेंट लेटर मेरे हाथ में था, according to that letter my cost to company was more than 40 lakhs.
हम्म।
सत्रह साल पहले।
वाओ वाओ।
हाँ, सत्रह साल पहले मेरा कॉस्ट टू कंपनी 40 लाख से ज़्यादा था,
हम्म।
हाँ।
ठीक है। और बहुत पैसे थे, बहुत मस्त मस्त रहते थे।
हम्म हम्म।
लेकिन मैंने 2009 में वो नौकरी छोड़ दी और उस नौकरी को छोड़ के मैंने ये सोच लिया कि मैं आया था एक्टर बनने मुंबई शहर, और एक्टर अगर बनना है तो इस नौकरी को कब तक करूँ।
हम्म।
9 साल हो गए थे ऑलमोस्ट।
हम्म। हम्म।
सन 2000 में मैंने ज्वाइन किया था वो कंपनी, हम्म, 9 साल होने को आया था। मैंने कहा कि नहीं यार, ये तो बहुत ज़्यादा बेईमानी है अपने टैलेंट के साथ।
हम्म।
हम्म।
जो भगवान ने मुझे प्रतिभा दी है वो प्रतिभा जो है वो ज़ाया चली जाएगी अगर मैंने उस दिशा में मेहनत नहीं की तो।
हम्म। यही कर दिया। हम्म।
तो मैंने उस नौकरी को छोड़ा और उस नौकरी को छोड़ने के बाद, जी जी जी,
ये आप सोनी एंटरटेनमेंट में थे आप।
हम्म।
हम्म हम्म।
उस नौकरी को छोड़ने के बाद मेरे पास प्रोविडेंट फंड और ग्रेचुटी के पैसे वैसे मिले अच्छे खासे। तो मैंने सारे पैसे लगा दिए आईसीआईसीआई होम लोन क्लियर करने में, क्योंकि मेरा घर जो था, जो कि आज भी है,
ओ।
हम्म।
वो बंगला है बहुत बड़ा,
हम्म।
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 यानी वो पोटेंशियली 10,000 स्क्वायर फीट का घर है मीरा रोड में।
कहाँ पे है सर ये? मीरा रोड।
बॉम्बे में आपका इतना बड़ा घर है?
हाँ हाँ, तो ये उस ज़माने की बात है, मैंने वो घर लिया था 2005 में और 2009 में मैंने नौकरी छोड़ी।
वाओ। अच्छा।
तो मैंने कहा कि यार मुंबई में लोग 1 bedroom hall kitchen, 1 room kitchen लेते हैं
हम्म।
हम्म।
तो ढिंढोरा पीटते हैं,
हाँ।
हम्म।
हम्म, कि भैया हमने इतना बड़ा, हमने ये घर ले लिया, हम्म,
हाँ।
हमने कोठी ले ली।
हमने कोठी ले ली, क्या क्या। अब मेरा तो सचमुच इतनी बड़ी कोठी है यार,
हाँ।
हाँ।
है ना, तो इसको हाथ से नहीं जाने देना है। तो सारा का सारा पैसा मैंने उठा के होम लोन में डाल दिया, हम्म, और घर को जो है वो लोन फ्री कर लिया, ठीक है।
हम्म,
हम्म।
और अब मेरे पास जो भी सेविंग्स थी वो ना के बराबर थी। उससे बस इतना ही हो सकता था कि मेरे परिवार वाले जो मेरे ऊपर डिपेंडेंट हैं वो दो वक्त की रोटी खा सकें।
अच्छा।
और मेरा लाइफस्टाइल था अय्याशी वाला, यानी हर वीकेंड पे 5 डेज अ वीक था सो, सोनी में, तो
हाँ। ऑफिस, हाँ।
हम्म।
सैटरडे संडे हम लोग
पार्टी।
पार्टी।
कभी एस एल वर्ल्ड जा रहे हैं, कभी वाटर किंगडम जा रहे हैं,
अरे वाओ।
हम्म,
होटलों में। और मेरी, मेरी साथ, मेरे साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि मेरे घर वालों का मिजाज ऐसा था कि सिर्फ हम नहीं जाते थे बल्कि पूरा पड़ोस जाता था हमारे साथ।
अच्छा।
<laughs>
तो जहाँ पे हज़ार रुपये का बिल होना था वहाँ पे साढ़े बारह तेरह हज़ार रुपये का बिल होता था होटल का,
हम्म,
अच्छा।
समझ रहे हैं आप?
हाँ।
तो एक अलग लेवल का टॉर्चर था लाइफ में मेरे। लेकिन उस लेवल की आ, का के कंफर्ट जोन में था मैं जब मैं जॉब करता था, नौकरी करता था।
हाँ, नौकरी छोड़ा, हाँ।
और अचानक वो नौकरी छोड़ी और सिचुएशन ये आ गई कि मेरे घर वाले बस दो वक्त की रोटी सब्ज़ी खा सकते हैं, होटल वोटल तो भूल जाओ, मूवी देखना भूल जाओ, बाहर घूमने घामने वो सब भूल जाओ, सिर्फ दो दो जून की रोटी का जुगाड़ था, जिसको हम बोलते हैं दो जून की रोटी का जुगाड़ था घर में।
देखा, मजा आया ना? तो पूरा पॉडकास्ट देखने के लिए Digital Commentary के मेन चैनल पे जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।